तो बिहार में भी कोरोना का संक्रमण काफी तेज रफ्तार से बढ़ रहा है। अगर ज्यादा संख्या हो गई तो कैसे संभालेंगे बिहार सरकार के स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey? बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं। आइए बात करते हैं mangal pandey से। mangal pandey जी, आप कह रहे हैं आपके सारे कर्मचारी, स्वास्थ्य महकमे के लोग की 24 इंटू सेवन आप काम कर रहे हैं, लेकिन कैसे बचाइएगा, संक्रमण इतना तेज रफ्तार से बढ़ रहा है?
नहीं, देखिए, संक्रमण का रफ्तार आप देखिएगा तो अभी आज भी अभी तक पाँच सौ बिरासी मामले सामने आए हैं और पूरे देश में जो मामला प्रतिवेदित हुआ है उसकी तुलना जब आप बिहार से करेंगे तो देश की जो आबादी है उसका 9% आबादी बिहार में रहता है, लेकिन देश में जितना कोरोना पॉजिटिव हुआ है उसका केवल एक दशमलव जीरो तीन प्रतिशत ही मरीज बिहार में प्रतिवेदित हुआ है। तो इससे आप अंदाज लगा सकते हैं कि किस प्रकार से बिहार में इसके संक्रमण के फैलाव को रोकने में हम सफल हुए हैं या संक्रमण अभी तक रुका हुआ है, सीमित।
नहीं, कैसे सफल हुए हैं? आपने रोका है या खुद रुका हुआ है?
नहीं, ये प्रयास स्वास्थ्य विभाग ने किया है कि हमारे पास जो मरीज आते हैं तो उनके चेन को तुरंत तोड़ दें, हम बढ़ने नहीं दें। आप देखेंगे कि ये जो 580 की संख्या है इसमें 5-6 केस है जिसके चलते 200 से अधिक मामले हो गए और बाकी मामलों को हम लोगों ने तुरंत चेन को तोड़ दिया। यदि चेन नहीं टूटता, एक से दूसरे संक्रमित होते तो ये संख्या बहुत बड़ी हो सकती थी। स्वास्थ्य विभाग ने तत्परता बरता, स्वास्थ्य विभाग सक्रिय रहा और हम लोगों को जहां भी पता लगा जिला प्रशासन के सहयोग से हम लोगों ने तुरंत आ, उनके नजदीकी लोगों से सैंपलिंग किया, क्लोज कॉन्टैक्ट्स के लोगों को क्वारंटाइन किया, आ, उनका जांच किया और आवश्यकता अनुसार उनका इलाज उपचार किया। तो ये जो सक्रियता रही उसके कारण हम उसको रोकने में सफल रहे।
पांडे जी ठीक है, मेरा सवाल केवल ये है कि अभी तो ठीक है पाँच सौ अस्सी तिरासी ही हैं, छह सौ के आसपास पहुंचने वाले हैं, लेकिन ये संख्या बहुत ज्यादा हो जाएगी हजारों में, तो क्या बिहार सरकार के पास साधन संसाधन है?
नहीं, देखिए, अब आगे क्या संख्या होगी इसके बारे में कोई भी प्रेडिक्शन नहीं किया जा सकता है। पूरी दुनिया में कोई व्यक्ति नहीं है जो ये बता दे कि कल क्या होने वाला है कोरोना के संक्रमण।
डर तो है ना कि ज्यादा बढ़ सकता है।
चूंकि यह एक अदृश्य दुश्मन है जिसको कोई नहीं देख रहा है, लेकिन जहां पूरी दुनिया में बढ़ रहा है, देश के अंदर भी बढ़ा है, वहां बिहार आज भी अपने को बचा के रखने में सफल हुआ। ना केवल बचा के रखने में बल्कि लोगों को स्वस्थ करने में भी हमारा प्रतिशत बहुत अच्छा है।
नहीं, कितना मरीज का एक साथ इलाज हो सकता है बिहार में?
आज तक आज तक पांच सौ बिरासी में 300 लोग स्वस्थ होकर चले गए।
और ये लगभग बावन प्रतिशत है। और देश के बड़े राज्यों को देखिएगा तो हमसे तीन चार राज्य ही जो बड़े राज्य हैं, तीन चार राज्य हैं जिनका स्वास्थ्य ठीक होने का प्रतिशत बावन से ज्यादा है। और जहां तक मरीज को संभालने का विषय है,
हाँ, कितने मरीजों को सरकार संभाल सकती है एक साथ?
जहां तक मरीज को संभालने का विषय है, ये तो जब मरीजों की संख्या आएगी तो हम उसके अनुसार आगे बड़ी तैयारी करेंगे।
अभी कितने मरीजों को संभालने की तैयारी है?
लेकिन, लेकिन अभी जो हमने तैयारी की हुई है, अभी हम साढ़े सात हजार तो विभिन्न जिलों में कमरे लिए हुए हैं जहां लोगों को हम क्वारंटाइन रख सकते हैं। उसमें साढ़े चार हजार कमरे ऐसे हैं जो अटैच लैट्रिन बाथरूम हैं। हमारे पास सत्रह मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल हैं, सरकारी और प्राइवेट, और उनके पचास परसेंट बेड्स को हम लोगों ने आइसोलेट करने के लिए कहा हुआ है और वह भी संख्या करीब सात हजार के ऊपर है। इसके अतिरिक्त जो तीन कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल है, एनएमसीएच का, भागलपुर और गया का मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल, इसमें लगभग दो हजार बेड है। तो इस प्रकार से देखिएगा तो आज की तारीख में भी हम लगभग तेईस चौबीस हजार मरीज यदि आते हैं तो उनको हम क्वारंटाइन रख सकते हैं, आइसोलेट कर सकते हैं और गंभीर होने पर उनका उपचार कर सकते
गंभीर होने पर कितने लोगों का उपचार हो सकता है ये पूछ रहा हूं, क्योंकि डॉक्टर तो भाग गए हैं आपके, तीन सौ बासठ डॉक्टर गायब हैं, ड्यूटी पर नहीं आ रहे हैं।
हैं। नहीं, गंभीर होने का, गंभीर होने, देखिए तीन सौ बासठ गायब हैं, लेकिन हजारों हजार डॉक्टर काम कर रहे हैं। आज वही हमारे योद्धा हैं। आज यदि इस समाज को बचाने वाला कोई व्यक्ति है तो वो हमारा डॉक्टर है, चिकित्सक।
कितने डॉक्टर हैं आपके पास अभी?
जो चिकित्सक है उनके तो अलग-अलग श्रेणी है, उसके अनुसार मैं डाटा दे दूंगा मेडिकल कॉलेज में।
जो आंकड़ा है बारह हजार पद हैं, लेकिन दो हजार ही हैं रेगुलर डॉक्टर।
नहीं, अलग-अलग, अलग, नहीं, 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 आप ये आपको गलत जानकारी है। अलग-अलग तरह से चिकित्सकों की नियुक्ति होती है। मेडिकल कॉलेज में अलग डॉक्टर्स होते हैं, रेगुलर अलग होते हैं, फिर जो संविदा पे बहाल होते हैं वो अलग होते हैं, जो हमारे पेराफेरी में डॉक्टर्स होते हैं वो अलग होते हैं, उनमें भी संविदा पर और रेगुलर होते हैं। वो आंकड़ा आप कहेंगे तो आंकड़ा मैं दे दूंगा, लेकिन, लेकिन, लेकिन अभी तक, अभी तक जो हमारे डॉक्टर्स हैं वही इस युद्ध के योद्धा हैं।
तीन सौ बासठ डॉक्टर जो फरार हैं उनके खिलाफ क्या करने जा रहे हैं?
ये बात हम लोग को समझना पड़ेगा, वो लोग को सलाम करना पड़ेगा। हम लोग सैल्यूट करते हैं डॉक्टर को, नहीं, वो डॉक्टर को पहले सैल्यूट करते हैं।
लेकिन जो ड्यूटी पर नहीं आ रहे हैं उनको
हजारों हजार डॉक्टर, हजारों नर्स बहनें, इन हमारे जो पैरामेडिकल स्टाफ हैं, आज उन पे पुष्प वर्षा हम लोग कर रहे हैं। भारत की सरकार, आदरणीय प्रधानमंत्री जी पुष्प वर्षा करवा रहे हैं। बिहार के सरकार माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक महीने का अतिरिक्त वेतन दिया। पैसा का विषय नहीं है, विषय उनके सम्मान का है। हम लोगों ने उनको सम्मान दिया है। और इस युद्ध के समय में जो हमारे योद्धा हैं पूरी ताकत और क्षमता के साथ लड़ रहे हैं, लेकिन युद्ध में यदि कोई योद्धा अपने कर्तव्य से विमुख हो जाए तो उसके कर्तव्य को याद दिलाना भी हमारा काम है।
तो जो लोग विमुख हो गए हैं उनको हम लोग याद कराए हैं। वैसे तीन सौ बार नहीं, याद करा रहे हैं, जल्दी आके अपने काम में लग जाइए, आप योद्धा हैं, युद्ध का समय है, आप आके जल्दी से युद्ध में शामिल हो जाइए, योद्धाओं की फौज में शामिल हो जाइए।
तो याद कराए हैं कि दंड भी देंगे, तो उम्मीद है कि वो आ जाएंगे ड्यूटी।
पूरा विश्वास है।
तो स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey को आप सुन रहे थे, पूरा भरोसा है कि जो डॉक्टर अब तक ड्यूटी पर नहीं आए हैं वो आ जाएंगे और ये कह रहे हैं कि बहुत तैयारी है बिहार सरकार की कोरोना के संक्रमण से लड़ने के लिए। लेकिन सवाल तो ये जरूर है कि जब ज़्यादा पॉजिटिव केसेस आने लगेंगे, ज़्यादा मरीजों की संख्या हो जाएगी तो उनका इलाज थोड़ा मुश्किल होगा। लेकिन बिहार सरकार का दावा है कि अभी वो तैयार है। shrikant pratyush, patna.